नमस्कार, welcome to SRIGURU। मित्रों, आज आपसे मैं हेल्दी hairs के लिए कुछ टिप्स शेयर कर रही हूँ। हर महीने पार्लर में हेयर स्पा और अन्य हेयर थेरेपी के लिए हम अच्छी खासी रकम खर्च कर देते हैं। इसके बावजूद परेशानियों से हंड्रेड परसेंट छुटकारा तो नहीं मिलता है। तो बालों की सेहत संवारने के लिए आप कुछ घरेलू नुस्खों की भी मदद ले सकते हैं। इसके लिए एक अच्छा ऑप्शन है प्याज का रस। ये बदबूदार तो होता है, लेकिन आपके बालों के लिए संजीवनी की तरह काम करता है। तो प्याज में जो सल्फ़र होता है, वो बालों को बढ़ाने में बहुत सहायक होता है और इसमें जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, वो बालों को रूसी और फंगल इन्फेक्शन से निजात दिलाते हैं। अब आपको यूज़ कैसे करना है प्याज का रस? आप दो प्याज पीस करके और उसके रस को छान लीजिए और फिर उस रस से सिर की मालिश कीजिए और एक घंटे के बाद शैम्पू कर लीजिए। दूसरा ऑप्शन ये हो सकता है आलू का रस। ये बहुत ही असरदार औषधि है बालों के लिए। आलू के रस में जो एलोपीशिया होता है वो बालों को घना बनाता है और इसके अलावा आलू के रस में विटामिन ए, बी और सी भी बहुत पर्याप्त मात्रा में होते हैं। इन विटामिन्स की कमी से आपके जो बाल होते हैं वो रूखे और बेजान बन जाते हैं। तो आलू का रस आप प्रयोग करेंगी तो इन सब परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। अब प्रयोग कैसे करना है? तीन आलू को किस लेना है और फिर उसका रस निकाल लेना है। उसके बाद इससे सिर की मालिश करनी है और एक घंटे के बाद आप शैम्पू कर लें। अगर बाल आपके बहुत ज़्यादा रूखे हैं यानी ड्राई हैं तो आप आलू के रस में एक अंडे का पीला भाग और एक चम्मच शहद भी डाल लें और उसके बाद बालों में लगाएँ और एक घंटे के बाद शैम्पू कर लें। तीसरा ऑप्शन है सफ़ेद सिरका। ये आपके बालों के रूखेपन को दूर करता है, ड्राइनेस से छुटकारा दिलाएगा ये। और साथ ही बालों का जो पीएच लेवल होता है उसको भी संतुलित रखने में ये सफ़ेद सिरका बहुत ही मददगार होता है। तो इससे बालों को पोषण बहुत अच्छी मात्रा में मिल जाता है। इसको इस्तेमाल करने के लिए आप एक कप पानी में दो चम्मच सफ़ेद सिरका और छः सात बूंद हेयर ऑयल की मिला लें। सिर धोने के बाद आप ये जो मिश्रण है इसको अपने सिर पर लगाएं और पाँच मिनट के बाद आप साधारण पानी से, नॉर्मल वाटर से सिर को धो लें। इसके अलावा कुछ पारंपरिक चीज़ें भी हैं जो आपके बालों को स्वस्थ और चमकदार बनाए रखने में काफ़ी मदद करती हैं। पुराने समय से ही बालों के लिए महिलाएं methiDana, awalareethashikakai जैसी औषधियों का उपयोग करती आई हैं। तो इन औषधियों का प्रयोग करने के लिए अगर आपको methiDana का प्रयोग करना है तो आप चार गिलास पानी में दो बड़े चम्मच methiDana के रात को भिगो दें।
और हो सके तो आप 24 घंटे तक जो है इसको भिगो कर रखेंगी तो परिणाम ज़्यादा अच्छा मिलेगा। उसके बाद आप इस पानी को, ये जो methiDana आपने भिगोया था उसका जो पानी निकला है, उस पानी को छान कर गुनगुना कर लें और इससे अपने सिर को धोएं। रोज़ अगर आप ये उपाय अपनाएंगी तो आपके बाल बहुत जल्दी बढ़ने लगेंगे। ऐसे ही अगर आंवला, शिकाकाई और रीठा का प्रयोग करना चाहती हूँ तो इनको भी पानी में भिगो दें और भिगोने के बाद इसका जो पानी एक दिन के बाद या बारह घंटे के बाद निकलेगा, उस पानी से आप अपने बालों को धोएं। आप ध्यान रखें कुछ चीज़ों का कि अगर आप इनमें से किसी भी तरीके को नियमित तौर पर अपनाती हैं तो आपको निश्चित तौर पर बालों की सेहत में बहुत ही सुधार नज़र आएगा। और अगर आप बाल धोने से एक घंटे पहले गुनगुने तेल से सिर की मालिश कर लेती हैं तो आपके बालों का जो रूखापन है उससे आपको निजात मिल जाती है। यदि आप बालों में कोई आयुर्वेदिक तेल इस्तेमाल कर रही हैं तो आप अगर इसका बेहतर नतीजा चाहती हैं तो आप कोई भी केमिकल वाले शैम्पू या कंडीशनर से दूर रहें। किसी भी आयुर्वेदिक नुस्खे को अगर आप अपना रही हैं अपने hairs के ऊपर और आप चाहती हैं कि उसके बेहतर और अच्छे परिणाम मिलें तो आपको बालों पर किसी भी तरीके के केमिकल इस्तेमाल करने से बचना चाहिए। मैं ये निश्चित ही दावा कर सकती हूँ कि अगर आप इनमें से कोई भी एक आयुर्वेदिक नुस्खा नियमित तौर से अपनाएंगी अपने hairs के ऊपर तो आपको निश्चित ही फ़ायदा होगा, क्योंकि मैंने भी ये किया हुआ है और करने के बाद ही मैं आपको ये वीडियो में बता रही हूँ। तो आप इसका लाभ ज़रूर उठाएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय गुरु।